नमस्कार जी, मेरा नाम गोल्डी गाबर, आप देख रहे हैं KASHISH ladies tailor Rohtak Haryana। आज मैं emistitch अस्तर वाला सूट की कटिंग करना सिखा रहा हूं आपको। तो मैंने चार पीस की लाइनिंग की डबल तह को बिछा लिया है। सबसे पहले हम ऊपर तीरे का निशान लगाएंगे, उसके बाद में साढ़े छः इंच के ऊपर मोड़े का, चौदह इंच के ऊपर आपकी कमर का और बाईस इंच के ऊपर आपकी हिप्स का निशान लगेगा। और नीचे जितनी लाइनिंग की लंबाई है आखिरी निशान वहां पर लगा देंगे हम लोग। लाइनिंग को मैंने दो तह में बिछा लिया है, मतलब चार पीस हैं लाइनिंग के। दोनों के ऊपर स्ट्रेट निशान लगा लेंगे। तीरा रखेंगे हम छः इंच का। बैक का गला डीप है, बैक का गला सात इंच का है। नीचे से भी तीरा रखेंगे हम छः इंच का। ब्रेस्ट लाइन के अंदर हम फोर इंच की लूजिंग डालेंगे और बाकायदा लिख कर मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर लूजिंग कितनी है कितनी नहीं। देखिएगा चालीस इंच की ब्रेस्ट है, चार इंच की मैंने लूजिंग डाल दी है। वेस्ट साइज है उसके अंदर मैंने तीन इंच की लूजिंग डाल दी है। इसकी वेस्ट साइज है साढ़े पैंतीस इंच की, तीन इंच की लूजिंग डाल दी है। अब इसकी हिप्स आ गई है, हिप्स हमने बाईस पर ली है तो हम इसके अंदर तीन इंच की लूजिंग डालेंगे। जहाँ से हमारी लंबाई स्टार्ट हो रही है वहाँ से अगर हम बाईस इंच के ऊपर हिप्स लेते हैं तो तीन इंच की लूजिंग डलती है, इक्कीस इंच के ऊपर हिप्स लेते हैं तो दो इंच की लूजिंग डलती है और बीस इंच के ऊपर हिप्स लेते हैं तो कोई भी लूजिंग नहीं डलती। अब आपने स्ट्रेट जितना हिप्स रखी है उतना ही घेरा रखकर स्ट्रेट निशान लगा देना है। बेस्ट लाइन से वेस्ट लाइन को मिला देना है और हिप्स लाइन से वेस्ट लाइन को मिला देना है। दोनों की साइड के ऊपर डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन रख लेना है और छः इंच का जो हमारा तीरा था उससे मोड़े तक का निशान स्ट्रेट लगा लेना है और एक इंच का हमने आपने तीरा अंदर की साइड पे गिरा लेना है और गोलाई की शेप लगानी है अंदर एक इंच के ऊपर से भी और बाहर एक इंच की छटाई के ऊपर से भी। ये देखिएगा प्रॉपर इस शेप के ऊपर आपने ड्राइंग करनी है। अब आपने जिस शेप के ऊपर ड्राइंग करी है ड्राइंग के ऊपर ऊपर ही आपने लाइनिंग जो है हमारी उसको कट करना है। emistitch है, आधा जो सिला हुआ सूट आता है उसको अब हम उसको सिखाएंगे कि आपको उसको खोलना कैसे है और खोल के उसके बाद में उसकी कटिंग कैसे करनी है और बाजू भी वन थर्ड कैसे निकालनी है। तो प्रॉपर वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेशन रहेगी तो आप समझ नहीं पाएंगे। तो जो हमने निशान लिया था उसी निशान के ऊपर ऊपर आपने कटिंग कर लेनी है। अब आपको एक एक टुक्का लगा देना है। एक आपने हिप्स पर टुक्का लगाना है ताकि सिलाई लगाते समय आपको कोई भी दिक्कत ना आए। एक आपने वेस्ट लाइन के ऊपर टुक्का लगाना है और एक आपने ब्रेस्ट लाइन के ऊपर टुक्का लगाना है। अब आपने लाइनिंग को ऐसे दो तह में फोल्ड करना है और फ्रंट की छटाई कर देनी है। तो फ्रंट की छटाई जो आपने निशान लगाया था उसी निशान के ऊपर ऊपर आप फ्रंट की छटाई कर दीजिएगा।
तो हमारी लाइनिंग की कटिंग हो चुकी है। अब आपने क्या करना है, ये देखिएगा, ये हमारा जो सूट है इसको पहले शोल्डर से ओपन कर लेंगे आप लोग, और अब इसकी दोनों साइड के ऊपर से आप लेस उतार दीजिएगा। दोनों साइड से लेस उतारने के बाद में बैक हमारी अलग हो चुकी है और फ्रंट हमारा अलग हो चुका है। अब आपने एक साइड से ऐसे कपड़े को लेना है और ऐसे डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करने के बाद में आपने इंची टेप से मापना है क्या हमारी हिप्स इसके ऊपर पूरी हो रही है। तो हमारी हिप्स जो थी वो तीन इंच की लूजिंग डालने के बाद में जितनी थी ये हिप्स हमारी पूरी हो रही है। उसके बाद में आपने प्रेस लगाकर इसको अच्छे से सेट कर लेना है और दो इंच का मार्जिन एक्स्ट्रा भी होना चाहिए, तो इससे हमारी मार्जिन भी निकल जाए। अब आपने फ्रंट का गला बिल्कुल सेंटर में बनाकर अच्छे से इसको सेट कर देना है और फ्रंट को भी ऐसे ही ऊपर बिछा लेना। अब आपने लंबाई लेनी है सूट की, जितनी लंबाई आपकी लंबाई का निशान लगाकर और ऊपर लाइनिंग के पीस को रख देना है। लाइनिंग के पीस को रखने के बाद में लाइनिंग को प्रॉपर वे से खोल लीजिएगा और लाइनिंग के बराबर बराबर में आधा या पौना इंच का मार्जिन रखकर आप कटिंग करिएगा, जो कि हमारे यहाँ कच्चा करने के दौरान निकल जाएगी। लेकिन आपको अगर बिल्कुल बराबर में काटेंगे और हल्का सा भी दो सूत सेंटर आउट हो गया कभी भी, तो आप कभी भी इसको सेट नहीं कर पाएंगे। तो लाइनिंग का सूट हमारा कट चुका है। अब आप इसकी बाजू काटेंगे, साइड से बचा हुआ कपड़ा है उसको दो तय में ऐसे बिछाएंगे और फिर इसको दो तय और लगा लेंगे। चार तय हो गई है हमारी। अब आप इसकी लंबाई मापेंगे, लंबाई हमारी दस इंच की, तो दस और दो बारह इंच का टोटल कपड़ा पड़ा हुआ है। तीन इंच का हम मोड़े का निशान लगाएंगे इसका और नौ इंच का मोड़ा रखेंगे। मोड़ा चालीस इंच की छाती का नौ इंच का बनेगा, इकतालीस का नौ, बयालीस का नौ, तिरतालीस का नौ, चालीस के बाद में जितनी भी बस्ट लाइन होगी उसका मोड़ा नौ इंच का है। चालीस से कम के अंदर मोड़ा आपने अलग अलग रखना है। उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना रखी है, आप जाके मेरे वीडियो सेक्शन में देख लीजिएगा। बाजू की अच्छे से गोलाई कर लीजिएगा और ऊपर से आपने दो दो इंच का मार्जिन रख के बाजू को कट कर लेना है। तो ये हमारा सेमी स्टिच लाइनिंग वाला प्रॉपर सूट कट के तैयार हो चुका है। अब आपने क्या करना है, इसकी आगे फ्रंट की छटाई करनी है। तो ऐसे ही आपने फट्टी लेनी है और फट्टी से आपने निशान लगाना है और निशान लगाने के बाद में इसी निशान के ऊपर ऊपर आप फ्रंट की कटिंग को कर देना। तो ये हमारी फ्रंट कट गई है। फ्रंट का पीस जो है दो पल्लों का ही होना चाहिए। ये लाइनिंग वाला सूट है हमारा प्रॉपर कर चुका है। वीडियो को पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और रेड कलर के बटन को दबाइए।